ओम् श्री पर्मात्मने नमा यथार्थ गीता श्रीमत भगवत गीता अथा द्वादशू त्याया एकादश अध्याय के अंत में श्री कृष्ण ने बारंबार बल दिया था कि अर्जुन मेरा ये स्वरूप जिसे तूने देखा तेरे सिवाय न पहले कभी देखा गया है और न भविश्य में कोई देख सकेगा मैं न तब से न यग्य से और न दान से ही देखे जाने को सुलब किन्तु अनन्य भक्ति के द्वारा अर्थात मेरे अतिरिक्त अन्यत्र कहीं श्रधा बिखेरने न पाए निरंतर तैल धारावत मेरे चिंतन के द्वारा ठीक इसी प्रकार जैसा तुने देखा मैं प्रत्यक्ष देखने के लिए तत्व से साक्षात जानने के लिए और प्रवेश करने के लिए भी सुलब हूँ अतह अर्जुन तु निरंतर मेरा ही चिंतन कर भक्त बन अध्याय के अंत में उन्होंने कहा था, अर्जुन तु मेरे ही द्वारा निर्धारित किये गए कर्म को कर, मत पर्माह, अपे तु मेरे परायन होकर कर, अनन्य भक्ति ही उसकी प्राप्ति का मात्यम है, इस पर अर्जुन का प्रश्न स्वाभाविक था, कि जो अव्यत्थ अक्षर की उपासना करते हैं, इन दोनों में श्रेष्ट काउन हैं, अर्जुन ओवाचा एवं सतत युकताए, भक्तास्त्वां पर्युपासते, ये चाप्यक्षरम व्यक्तं, तेशाम के योगवित्तमाः एवं अर्थात इस प्रकार जो अभी अभी आपने विधी बताई है, ठीक इसी विधी के अनुसार, अनन्य भक्ति से आपकी शरण लेकर, आपसे निरंतर संयुक्त होकर, आपको भली प्रकार उपासते हैं, और दूसरे जो आपकी शरण न ले कर स्वतंत्र रूप से अपने भरों से उसी अक्षय और अव्यक्त स्वरूप की उपासना करते हैं, जिसमें आप भी स्थित हैं, इन दोनों प्रकार के भक्तों में अधिक उत्तम योगवेत्ता कौन है? इस पर योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा, श्री भगवान वाच मैया वेश्यमनो एमा, निद्ययुक्ता उपासते, श्रत्यया परयो पेता, ते में युक्ततमामता अर्जुन, मुझमें मन को एक आग्र करके, निरंतर मुझसे संयुक्त हुए, जो भक्त जन परम से सम्मंद रखने वाली श्रेष्ट श्रद्धा से युक्त होकर, मुझे भजते हैं, वे मुझे योगियों में भी अति उत्तम योगी मान्यें येत्वक्षरम निर्देशं, अव्यक्तं परियुपासते, सर्वत्रगम चिंत्यंच, उतस्थम चलं धुवं सन्यम येंद्रियक ग्रामं, सर्वत्रसम बुद्धया, ते प्राप्नुवंति मामीव, सर्वभूत ही ते रता जो पुरुष इंद्रियों के समुदाय को भली प्रकार सैयत करके, मन बुद्धि के चिंतन से अत्यंत परे, सर्वव्यापि, अकत्निय स्वरूप, सदा एकरस रहने वाले, नित्य, अचल, अव्यक्त, आकार रहित और अविनाशी ब्रह्म्ह की उपासना करते हैं, सम्पूर्ण भूतों के हित में लगे हुए, और सब में समान भाव वाले, वे योगी भी मुझे ही प्राप्त होते हैं, ब्रह्म्ह के उपर्युक्त विशेशन, मुझसे भिन नहीं हैं, किन्तु, ख्लेशो धिकतरस्तेशां, अव्यक्ता सक्त चेतसां, अव्यक्ता ही गति दुख्खं, देहवद्भिरवाप्यते। उन अव्यक्त परमात्मा में आसक्त हुए चित्त वाले पुर्षों के साधन में, क्लेश विशेश हैं, क्योंकि देहा भिमानियों से अव्यक्त विश्यगति दुख पूर्वक प्राप्त की जाती हैं, जब तक देह का भान है, तब तक अव्यक्त की प्राप्ति दुशकर ह योगेश्वर शुरी कृष्ण सद्गुरू थे अव्यक्त परमात्मा उनमें व्यक्त था वे कहते हैं कि महापरुष की शर्ण न लेकर जो साधक अपनी शक्ति समझते हुए आगे बढ़ता है कि मैं इस अवस्था में हूँ आगे इस अवस्था में जाऊंगा मैं अपने ही अव्यक्त शरीर को प्राप्त होंगा वो मेरा ही रूप होगा मैं वही हूँ इस प्रकार सोचते प्राप्ति की प्रतिक्षा न करके अपने शरीर को ही सो हम कहने लगता है यही इस मार्ग में सबसे बड़ी बादा है वो दोखालियम अशाश्वतम में ही घूम फिर कर खड़ा हो जाता है किन्तु जो मेरी शरण लेकर चलता है वो ये तु सर्वानि कर्मानी मै सन्यस्यमत पराह अनन्ये नईवयोगेन मामध्यायंत उपासते जो मेरे परायन होकर संपूर्ण कर्मों अर्थात आराधना को मुझ में अरपन करके अनन्य भाव से योग अर्थात आराधना प्रक्रिया के द्वारा निरंतर चिंतन करते हुए भजते हैं केवल मुझ में चित लगाने वाले उन भक्तों का मैं शीग्री ही मृत्य रूपी संसार से उधार करने वाला होता हूँ इस प्रकार चित लगाने की प्रेरणा और विधी पर योगेश्वर प्रकाश डालते हैं मैं येव मन आधत्स्व मैं बुद्धिम निवेशय निवसिश्यसि मैं येव अत उर्ध्वम्न संशय इसलिए अर्जुन तु मुझमें मन लगा मुझमें ही बुद्धि लगा इसके उपरांत तु मुझमें ही निवास करेगा इसमें कुछ भी संशय नहीं है मन और बुद्धि भी न लगा सके तब जैसा अर्जुन ने पीछे कहा भी था कि मन को रोगना तो मैं वायू की तरह दुश्कर समझता हूँ इस पर योगेश्वर श्री कृष्म कहते हैं अथचित्तम समाधातुम नशक्नोशिमई स्थिरम अभ्यासयोगेन ततो मामिच्छाप्तुम धनन जय यदि तुम मन को मुझ में अचल स्थापित करने में समर्थ नहीं है तो हे अर्जुन योग के अभ्यास द्वारा मुझे प्राप्त होने की इच्छा कर अर्थात जहां भी चित्त जाए वहां से घसीट कर उसे आराधना चिंतन क्रिया में लगाने का नाम अभ्यास है यदि ये भी न कर पाए तो अभ्यास एप्यसमर्थोसी मतकर्म परमुभव मदर्थम पिकर्मानी उर्वन सिधिम वाप्स्यसी यदि तु अभ्यास में भी असमर्थ है तो केवल मेरे लिए कर्म कर अर्थात आराधना करने में तकपर हो जा इस प्रकार मेरी प्राप्ति के लिए कर्मों को करता हुआ तु मेरी प्राप्ति रूपे सिध्धि को ही प्राप्त होगा अर्थात अब्यास भी पार ना लगे तो साधन पत में लगे भर रहो पत्य तदप्य शक्तोसी कर तुम्मद्योग माश्रितह सर्वकर्म फलत्यागम ततह कुरुयतात्मवाम यद इसे भी करने में असमर्थ हो तो संपूर्ण कर्म के फल का त्याग कर अर्थात लाभान की चिंता छोड़ कर मद्योग के आश्रित होकर अर्थात समर्पण के साथ आक्मवान महापुरुष की शरण में जाओ उनसे प्रेरित होकर कर्म स्वता होने लगेगा समर्पण के साथ कर्म फल के त्याग का मात्व बताते हुए योगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं श्रेयोहि ज्ञानम अभ्यासाज ज्ञानाद ध्यानम विशिश्यते ध्यानाद कर्म फलत त्याग त्यागाद छान्ति रनंतरम केवल चित्त को रोकने के अभ्यास से ज्ञान मार्ग से कर्म में प्रवृत्त होना श्रेष्ट है ज्ञान माध्यम से कर्म को कार्य रूप देने की अपेक्षा ध्यान श्रेष्ट है क्योंकि ध्यान में इष्ट रहता ही है ध्यान से भी संपूर्ण कर्मों के फल का त्याग श्रेष्ट है क्योंकि इश्ट के प्रति समर्पन के साथ ही योग पर द्रिष्टी रखते हुए कर्म फल का त्याग करने से उनके योग क्षेम की जिम्मेदारी इश्ट की हो जाती है इसलिए इस्त्याग से वो तत्काल ही परम शान्ती को प्राप्त हो जाता है अभी तक योगेश्वर श्री कृष्ण ने बताया कि अव्यक्त की उपासना करने वाले ज्ञान मार्गी से समर्पण के साथ कर्म करने वाला निश्काम कर्म योगी श्रेष्ट है दोनों एक ही कर्म करते हैं किन्तु ज्ञान मार्गी के पत्मे व्यवधान अधिक हैं उसके लाभहान की जिम्मेदारी स्वयम पर रहती है जबकि समर्पित भक्ति की जिम्मेदारी महापुरुष पर होती है इसलिए वो कर्म फल त्याग द्वारा शेग्र ही शान्ति को प्राप्थ होता है अब शान्ति प्राप्थ पुरुष के लक्षां बताते हैं अद्वेष्टा सर्वभूताना मैत्र करुण एवच निर्ममो निरहमकार समदुख सुखक्षमी इस प्रकार शान्ति को प्राप्थ हुआ जो पुरुष सब भूतों में द्वेश भाव से रहित सब का प्रेमी और हेतु रहित दयालू है और जो ममता से रहित अहंकार से रहित सुख दुख की प्राप्थी में सम तथा क्षमावान है संतुष्ट सततम योगी यतात्मा द्रिढ निश्चया मैयर पितमनो बुद्धि योमत भक्त समेप्रिया जो निरंतर योग की पराकाष्ठा से संयुक्त है लाब तथा हानि में संतुष्ट है मन तथा इंद्रियों सहित शरीर को वश में किये हुए है द्रिण निश्चय वाला है वो मुझ में अर्पित मन बुद्धि वाला मेरा भक्त मुझे प्रिय है यस्मान नो द्विजते लोको लोकान नो द्विजते चय हर्षा मर्षभयो द्वेगय मुक्तो यह सच में प्रिय ह जिससे कोई भी जीव द्वेग को प्राप्त नहीं होता और जो स्वयम भी किसी जीव से उद्विग्न नहीं होता हर्ष, संताप, भय और समस्त विक्षोभों से मुक्त है वो भक्त मुझे प्रिय है साधकों के लिए ये श्लोक अत्यंत उप्योगी है उन्हें इस धन से रहना चाहिए कि उनके द्वारा किसी के मन को ठेस न लगे इतना तो साधक तर सकता है किन्तु दूसरे लोग इस आचरां से नहीं चलेगे वे तो संसारी हैं ही, वे तो आग उगलेंगे कुछ भी कहेंगे किन्तु पथिक को चाहिए कि अपने हृदय में उनके द्वारा अर्थात उनके आधातों से भी उथल पुथल न हो चिंतन में सुरत लगी रहे, क्रम न तूटे उदाहरन के लिए आप स्वयम सड़क पर नियामा कूल बाए से चल रहे कोई मदिरा पीकर चला आ रहा है, उससे बचना भी आपकी जिम्मेदारी है अनपेक्षः शुचिर्दक्षः उदासी नोगतव व्यथः सर्वारंभ परित्यागी यूमद्भक्त समीप्रियः जो पुरुष आकांक्षाओं से रहिप सर्वता पवित्र है दक्षा है, अर्थात आराधना का विशेशग्य है अर्थात ऐसा नहीं कि चोरी करता हो तो दक्ष है श्री कृष्ण के अनुसार कर्म एक ही है, नियत कर्म आराधना, चिंतन उसमें जो दक्ष है जो पक्ष विपक्ष से परे है, दुखों से मुक्त है सभी आरंभों का त्यागी, वो मेरा भक्त मुझे प्रिय है करने योग्य कोई क्रिया उसके द्वारा आरंभ होने के लिए शेश नहीं रहती यो न रिश्यती न द्वेश्टी, न शोचती न कांग्षती शुभा शुभ परित्यागी, भक्ति मान्य समी प्रियाः जो न कभी हर्शित होता है, न द्वेश करता है, न शोच करता है, न कामना ही करता है जो शुभ और अशुभ संपूर्ण कर्मों के फल का त्यागी है जहां कोई शुभ विलग नहीं है, अशुभ शेश नहीं है भक्ति की इस पराकाष्ठा से युक्त, वो पुरुष मुझे प्रिया है समः शत्रऊच मित्रेच तथा माना पमानयो शीतोष्न सुख दुखेशो समः संग विवर्जित हो जो पुरुष शत्रु और मित्र में मान तथा अपमान में सम है जिसके अंतह करन के वृत्तियां सर्वथा शान्त है जो सर्दी गर्मी सुख दुखादी द्वन्द्वों में सम है और आसकती रहित है तथा तुल्य निंदा स्थुतिर मौनी संतुष्टो येन केन चित अनिकेत स्थिरमत्य भक्तिमान में प्रियोन रहा जो निंदा तथा स्थुति को समान समझने वाला है मनंशीलता के चरम सीमा पर पहुँच कर जिसकी मन सहित इंद्रियां शान्त हो चुकी है जिस किसी प्रकार शरीर निर्वा होने में जो सदैव संतुष्ट है जो अपने निवास थान में ममता से रहित है भक्ति की पराकाष्ठा पर पहुचा हुआ वो स्थिर बुद्धिवाला पुरुष्ट मुझे प्रियां ये तु धर्म्याम्रितमिदं यतोक्तं पर्युपासते श्रद्धधानामत परमा भक्तासते तीव में प्रियां जो मेरे परायन हुए हार्दिक श्रद्धायुक्त पुरुष्ट इस उपर्युक्त धर्म मैं अम्रित का भली प्रकार सेवन करते हैं वे भक्त मुझे अतिशय प्रिय हैं निशकर्ष गत अध्याय के अंत में योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा था कि अर्जुन तेरे सिवाय न कोई पाया है न पासकेगा जैसा तूने देखा किन्तु अनन्य भक्ति अत्वा अनुराग से जो भजता है वो इसी प्रकार मुझे देख सकता है तक्व के साथ मुझे जान सकता है और मुझे में प्रवेश भी पासकता है अर्थात परबात्मा ऐसी सकता है जिसको पाया जाता है अतह अर्जन भक्त बन अर्जन ने इस अध्याय में प्रश्न किया कि भगवन अनन्य भाव से जो आपका चिंतन करते हैं और दूसरे वे जो अक्षर अव्यक्त की उपासना करते हैं इन दोनों में उत्तम योगवेत्ता कौन है योगेश्वर श्री कृष्ण ने बताया कि दोनों मुझे ही प्राप्त होते हैं क्योंकि मैं अव्यक्त स्वरूप हूँ किन्तु जो इंद्रियू को वश में रखते हुए मन को सब और से समेट कर अव्यक्त परमात्मा में आ सकते हैं उनके पत्मे क्लेश विशेश हैं जब तक देह का अध्यास अर्थात भान है तब तक अव्यक्त स्वरूप की प्राप्ति दुख पूर्ण है क्योंकि अव्यक्त स्वरूप तो चित्त के निरोध और विलेकाल में मिलेगा उसके पूर्वोस का शरीर ही बीच में बाधग बन जाता है मैं हूँ मैं हूँ मुझे पाना है कहते कहते अपने शरीर की ही और घूम जाता है उसके लड़ख़ाने की अधिक संभावना है अता है अर्जुन तू संपूर्ण कर्मों को मुझ में अरपन करके अनन्य भाक्ति से मेरा चिंतन कर जो मेरे परायन भाक्तजन संपूर्ण कर्मों को मुझ में अरपन करके मानव शरीरधारी मुझ सगुन योगी के रूप का ध्यान द्वारा तैल धारावत निरंतर चिंतन करते हैं उनका मैं शेग्र ही संसार सागर से उद्धार करने वाला हो जाता हूँ अता भक्ति मार्ण श्रेष्ट है अर्जुन मुझ में मन को लगा मन न लगे तो भी लगाने का अभ्यास कर जहां भी चित जाए पुनह घसीट कर उसका निरोध कर यह भी करने में असमर्थ है तो तु कर्म कर कर्म एक ही है यग्यार्थ कर्म तु कारियम कर्म करता भर जा दूसरा न कर उतना ही कर पार लगे चाहे न लगे यदि यह भी करने में समर्थ है तो इस्थित प्रग्य आत्मवान तत्वग्य महापुरुष की शरण होकर संपूर्ण कर्म फलों का त्याग कर। ऐसा त्याग करने से तु परमशान्ती को प्राप्थ हो जाएगा। तत्पश्चार परमशान्ती को प्राप्थ हुए भक्त के लक्षन बताते हुए योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा जो संपूर्ण भूतों में द्वेश भाव से रहित है जो करुणा से युक्त और दयालु है ममता और अहंकार से रहित है वह भक्त मुझे प्रिय है। जो ध्यान योग में निरंतर तकपर और आत्मवान आत्म स्थित है वह भक्त मुझे प्रिय है। जिससे न किसी को उद्वेग प्राप्त होता है और स्वयम भी जो किसी से उद्वेग को प्राप्त नहीं होता ऐसा भक्त मुझे प्रिय है। जो शुद्ध है, दक्ष है, व्यताउं से उपराम है, सरवारंभों को त्याक कर जिसने पार पा लिया है, ऐसा भक्त मुझे प्रिय है संपूर्ण कामनाओं का त्यागी और शुभाशुभों का पार पाने वाला भक्त मुझे प्रिय है जो निंदा और स्तुति में समान और मौन है, मन सहित जिसकी इंद्रियां शान्त और मौन है, जो किसी भी प्रकार शरीर निर्वाह में संतुष्ट और रहने के इस्थान में ममता से रहित है, शरीर रक्षा में भी जिसकी आसकती नहीं है, ऐसा इस्थित प्रग्य भक्तिमान मुझे प्रिय है। इस प्रकार श्लोक 11 से 19 तक योगेश्वर श्री कृष्ण ने शांति प्राप्त योग युक्त भाक्त की रहनी पर प्रकाश डाला, जो साधुकों के लिए उपा दिये है। अंत में निर्णे देते हुए उन्होंने कहा, अर्जुम जो मेरे परायन हुए अनन्य श्रद्धा से युक्त पुरुष इस उपर कहे हुए धर्म मैं अम्रित को निश्काम भाव से भली प्रकार आचरण में ढालते हैं, वे भाक्त मुझे अतिशय प्रिय है। अतिश समर्पन के साथ इस कर्म में प्रवृत्त होना श्रेयतर है, क्योंकि उसके हान लाब के जिम्मेदारी वे इश्ट सद्गुरु अपने उपर ले लेते हैं। यहां श्री कृष्ण ने स्वरूपस्त महापुरुष के लक्षन बताये। उनकी शरण में जाने को कहा और अंत में अपनी शरण में आने की प्रिर्णा देकर उन महापुरुष्ण के समकक्ष अपने को घोशित किया। श्री कृष्ण एक योगी महात्मा थे। इस अध्याय में भाक्ति को श्रेष्ठ बताया गया। अतह इस अध्याय का नाम करण भाक्ति योग युक्ति संगत है। ओम तत्सिदिती श्रीमत भगवत गीता सूप निशत्सू ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्ण अर्जुन समवादे भक्ति योग नाम द्वादशो अध्याया। इस प्रकार स्वामी अलगणानंकृत श्रीमत भगवत गीता के भाष्य यथार्थ गीता का बारवा अध्याय पूर्ण होता है। हर्यों तत्सत।